हेलो बच्चों, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका बायो टीचर pj sir. तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर Heredity And Evolution के अंदर अपन लास्ट लेक्चर में पहुंच चुके हैं। तो इस चैप्टर, इस लेक्चर के अंदर प्यारे बच्चों अपन इस चैप्टर को खत्म कर देंगे, एवोल्यूशन को डिस्कस करके उसके जो सारे टॉपिक्स है जिसमें ओरिजिन ऑफ लाइफ हो गया, डार्विन की थ्योरी हो गई, इन सबको अपन यहाँ पर, अ, कवर अप कर लेंगे। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो फॉसिल कैसे बनती है बच्चों, पहले मैंने आपको समझा दिया फॉसिल होती क्या है। जो भी रिमेन्स होते हैं प्लांट और एनिमल्स के जिनकी डेथ हो चुकी होती है कई सालों पहले, भाई वो रिमेन्स हड्डियों के फॉर्म में हो सकते हैं, वो रिमेन्स बालों के फॉर्म में हो सकते हैं, फिर वो रिमेन्स उनकी छाप भी हो सकती है। कुछ भी जो चीज़ बची हुई है, प्रिजर्व्ड है, वो सब क्या कहलाती है, फॉसिल कहलाती है। और इन्हीं फॉसिल की स्टडी करके अपन एवोल्यूशन का पता लगाते हैं। अब फॉसिल बनता कैसे बच्चों, इस चीज़ को ध्यान से समझना है। पहला है सेडिमेंट। किसी भी ऑर्गेनिज्म की डेथ हुई हो, प्लांट भी हो सकता है, एनिमल भी हो सकता है, वो दब जाएगा सेडिमेंट के। अब सेडिमेंट क्या होता है, वो मिट्टी हो गई या रेत हो गई जिसके नीचे वो दबता जाता है उसको सेडिमेंट बोलते हैं, जो नदी के आसपास देखने को मिलता है। उसके बाद उसकी जो बोन्स होती है वो पिघलती नहीं, बच जाए, उसके ऊपर लेयर के ऊपर लेयर जम गई तो उसका जो डिकम्पोजिशन है बोन्स का वो स्लो हो जाएगा, धीमा हो जाएगा, बोन्स जो होंगी वो सड़ने से बच जाएंगी। पहला हो गया sediment. An animal is buried by sediment such as volcanic ash or silt, its bones are protected. उसकी जो हड्डियां होंगी वो बच जाएंगी, किसकी वजह से, सेडिमेंट की वजह से। उसके ऊपर एक लेयर जम जाएगी, परत जम जाएगी, ताकि हड्डियां जो है वो बची रहें। अब क्या होगा, एक लेयर लेयर के ऊपर लेयर फिर जमा होती जाएगी, जमा होती जाएगी और, और जो जानवर है, डेड एनिमल है, वो उसके नीचे दबता चला जाएगा। उसके बाद क्या होगा बच्चों, टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट होगा। टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होती हैं, बड़ी बड़ी रॉक्स होती है जो अर्थ के सरफेस को बनाती है, उन्हें टेक्टोनिक प्लेट्स बोला जाता है। तो जब टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट होता है, यानी बड़ी बड़ी रॉक्स की स्लैब्स का मूवमेंट होता है, तो वो जो प्यारे बच्चों जो फॉसिल होती है वो धीरे धीरे ऊपर आने लग जाती है। It pushes towards the surface. उसके बाद जब इरोजन होता है, सॉइल इरोजन हुआ, किसकी वजह से, वाटर की वजह से हुआ, विंड की वजह से, जब सॉइल इरोजन होता है तो ऊपर की लेयर हटती जाती है, लेयर हटती जाती है और जो फॉसिल है वो अपन को दिखने लग जाता है या फिर और करीब हो जाता है सरफेस के। फिर जब ह्यूमंस डिग करते हैं ना वो फॉसिल दिखाई पड़ता है। तो इस तरीके से बच्चों फॉसिल जो होता है वो बनता है। कैसे बनता है वापस से मैं आपको समझाता हूँ कि कोई भी प्लांट या एनिमल मरा तो वो दबने लग जाएगा सेडिमेंट के। सेडिमेंट क्या होता है, र-, नदी किनारे आसपास जो भी रेत या मिट्टी होती है उसको सेडिमेंट बोलते हैं। तो सेडिमेंट की दबता जाएगा, उसकी हड्डियां खराब होने से बच जाएंगी। फिर फर्दर और लेयर बन जाएगी सेडिमेंट की तो और कवर अप हो जाएगा। फिर क्या होगा, कुछ टाइम बाद टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट होगा। टेक्टोनिक प्लेट्स होती क्या है बच्चों, रॉक्स के बड़े बड़े स्लैब्स होते हैं जो कि अर्थ सरफेस को बनाते हैं, जिनके मूवमेंट से क्या होगा, जो फॉसिल होगी सरफेस पे आने लगेगी धीरे धीरे।
फिर सॉइल इरोजन होगा या फिर ह्यूमन डिगिंग होगी तो उसमें वो फॉसिल आपको देखने को मिलेगी और ऐसे फॉसिल का फॉर्मेशन बच्चों देखने को मिलता है। अब बच्चों फॉसिल का मतलब ध्यान रखना, फॉसिल का मतलब हड्डियां ही नहीं होता, फॉसिल का मतलब कुछ भी रिमेन होता है, चाहे वो छाप ही क्यों ना हो किसी भी ऑर्गेनिज्म की। तो इस बात का आपको ध्यान यहाँ पर रखना। आमतौर पर फॉसिल से अपन क्या समझते हैं कि भाई हड्डियां बची हुई होंगी, तो हड्डियों को नहीं, कुछ भी बच गया, कुछ भी अवशेष बच गए, चाहे उसकी छाप हो, हड्डी हो या कुछ और टिश्यू भी हो सकते हैं। वैसे आमतौर पर टिश्यू बचते नहीं है, लेकिन कई बार क्या बर्फ में ट्रैप हो जाते हैं और वो इतनी ज़बरदस्त ठंड होती है कि डिकम्पोजर वहाँ पर काम नहीं कर पाते, तो उन्हें कुछ टिश्यूज जो होते हैं वो बचे हुए रह जाते हैं, तो वो भी फॉसिल कहला सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फॉसिल्स कैसे मिलते हैं? जब अपन गड्ढा खोदते हैं अर्थ में, अपन खुदाई करते हैं तो अपन को फॉसिल्स देखने को मिलता है। ऑब्वियस ही बात है, जब सेडिमेंट के नीचे दबे हुए होंगे तो खोद के ही निकाले जाएंगे, अपने आप तो चल के वापस आएंगे नहीं, जैसे मम्मी जाग जाती है मूवी के अंदर, ऐसा तो होने वाला नहीं है, है ना। अब एज कैसे पता लगाते हैं फॉसिल की? बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जो सालों पहले मर गया उसकी एज कैसे निकाली जाए, तो एज कैलकुलेट की जाती है, वो एकदम बिल्कुल क्लोज होती है, एकदम एक्यूरेट तो नहीं बता सकते इतने घंटे इतने दिन का, ऐसा नहीं बता सकते, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली उसकी जो एक्चुअल एज होती है उसके काफ़ी क्लोज हम लोग एज निकाल लेते हैं। दो तरीके हैं, पहला तो रिलेटिव मेथड, दूसरा है कार्बन डेटिंग मेथड। तो पहले रिलेटिव मेथड की प्यारे बच्चों अपन बात करते हैं। अब इसमें होता है क्या, डायग्राम देखिए। अब बहुत सिंपल सी बात है, जो फॉसिल सबसे गहराई में होगी वो सबसे पुरानी होगी और जब से ऊपर होगी वो नई बनी फॉसिल होगी। तो जो आपको फॉसिल सबसे नीचे गहराई में देखने को मिलेगी, जो सबसे गहरी होगी वो ओल्ड होगी, उसकी एज ओल्ड होगी कंपैरिजन में, और जो सबसे ऊपर होगी उसकी एज कम होगी इनके कंपैरिजन में। तो इसी को बोलते हैं रिलेटिव मेथड। देखिए, when we dig into the earth we find fossils at different depths. अलग-अलग गहराइयों पर आपको बच्चों जो है फॉसिल देखने को मिलेगी। जो फॉसिल सरफेस के पास होगी, है ना, तो इट मीन्स वो क्या है, जवान है, जवान यानी मोर रिसेंट, अभी अभी बनी है। और जो डीपर लेयर में होगी वो पुरानी होगी, जो सबसे गहरी होगी वो सबसे पुरानी होगी। अरे बच्चों बात समझ में, इसको बोलते हैं रिलेटिव मेथड, जो जितना गहराई में वो उतना पुराना। डायग्राम से क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे बेसिकली हड्डियां ही, अ, दिखाई गई हैं फॉसिल के रूप में, और आमतौर पे हड्डियों को ही अपन फॉसिल्स के तौर पे कंसिडर करते हैं। बट फिर भी आप ये मत मानना कि जो हड्डियों के अवशेष होते हैं सिर्फ वही फॉसिल कहलाते हैं, वो कोई टिश्यू भी हो सकता है, वो उसकी छाप भी हो सकती है। लेकिन चीज़ों को आसान बनाने के लिए इस डायग्राम में हड्डियां दी हुई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ कार्बन डेटिंग मेथड। अब बच्चों जितने भी लिविंग थिंग्स होते हैं, ऑब्जेक्ट की जगह ऑर्गेनिज्म अपन बोल सकते हैं, उनमें कार्बन 14 एटम होता है जो कि रेडियो एक्टिव होता है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। देखिए लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या होता है? ऑर्गेनिक होता है और ऑर्गेन ऑर्गेन और ऑर्गेनिक चीज़ों में हाइड्रोकार्बन्स देखने को मिलते हैं और hydrocarbons are made up of carbon and hydrogen. तो यहाँ पर बच्चों आपको इस बात का ध्यान देना है कि जितने भी लिविंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनमें कार्बन 14 एटम जो कि रेडियो एक्टिव होता है वो पाया जाता है और धीरे धीरे समय के साथ साथ अपनी रेडियो एक्टिविटी को खोता चला जाता है। अब जब भी लिविंग ऑब्जेक्ट मरता है और फॉसिल बनता है तो उसकी कार्बन 14 की जो रेडियो एक्टिविटी होती है वो धीरे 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 करके कम होती जाती है, ग्रेजुअली होती है, सडनली होती है, धीरे करके होती है। तो जब भी कोई फॉसिल मिली तो अपन कार्बन डेटिंग मेथड से उसकी जो रेडियो एक्टिविटी है उसको नापेंगे और जितनी कम पाई जाएगी उसी के अनुसार उसकी एज को डिटरमाइन कर देंगे। जैसे प्रेजेंट जो सिनेरियो, प्रेजेंट जो ऑर्गेनिज्म उनसे कंपेयर किया जाएगा कार्बन 14 के रेडियो एक्टिविटी एमिशन से, और जितनी कम होगी उतना ही वो पुराना देखने को मिलेगा। तो ये कार्बन डेटिंग मेथड यहाँ पर हो जाएगा। तो जो दो मेथड है, रिलेटिव मेथड और कार्बन डेटिंग मेथड से एग्जैक्ट एज नहीं निकाल सकते आपकी, एग्जैक्ट कितना पुराना, किस घंटे, किस मिनट, किस सेकंड इसकी डेथ हुई होगी, लेकिन आप काफ़ी क्लोज इसके पहुँच सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now there are various kinds of fossils. देखिए कई तरह के फॉसिल्स देखने को मिलते हैं। जो इंपॉर्टेंट फॉसिल हैं वो है ammonite, trilobite and dinosaur. Dinosaur को सब जानते हैं, लेकिन एमोनाइट और ट्राइलोबाइट का नाम बच्चों ने कम ही सुना है क्योंकि बच्चे पढ़ाई करते नहीं। चिंटू बेटा तू तो पढ़ता है ना? हाँ सर मैं पढ़ता हूँ। तो चिंटू बेटा पता तीन कौन से इंपॉर्टेंट फॉसिल हैं? सर एमोनाइट, ट्राइलोबाइट और डायनासोर। तो एमोनाइट मेरे साथ बोलिए, ट्राइलोबाइट, डायनासोर। बोलिए बच्चों, आवाज नहीं आ रही है आपकी यहाँ तक। एमोनाइट, ट्राइलोबाइट और डायनासोर, ये तीन महत्वपूर्ण फॉसिल देखने को मिले। वन वन लाइनर ज्यादा नहीं। एमोनाइट देखे आप कुछ इस तरीके का दिखाई पड़ता था, मॉलस्क का ये, ठीक है, समुद्र में पाया जाता था। इसकी फ्लैट कॉइल्ड स्पाइरल शेल था, फ्लैट कॉइल और स्पाइरल। ये देखिए कॉइलिंग देखने ऐसे गोल गोल ऐसे छल्ले देखने को मिले, इसको बोलते हैं अपन कॉइलिंग। तो फ्लैट कॉइल और स्पाइरल, ये स्पाइरल ले रहा है पूरा स्पाइरल, ऐसा इसका शेल था। और देखिए अंदर ये मॉलस्क जो एकदम डरावना सा लग रहा है। और आप देखना कोई जो पुराने परजीवी हुआ करते, पुराने मतलब ऐसे बोलते जो पुराने जमाने के जानवर हुआ करते थे, जैसे आइस एज हो गई, जो एजेस थी उनमें बहुत अजीब से ही थे वो। मतलब आप देखना कभी कोई यूट्यूब पे वीडियो मिलेगा, आप देख के आश्चर्यचकित हो जाओगे कि इस तरीके के ऑर्गेनिज्म हुआ करते थे एक टाइम पे। मतलब आप बिलीव नहीं कर सकते हो, इतने ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं तब के में और आपके ऑर्गेनिज्म के अंदर, इतना एवोल्यूशन हो गया, इतने बॉडी डिजाइन में चेंजेस आए कि आप बिलीव नहीं कर सकते हो कि क्या इस तरह के जानवर पहले एग्जिस्ट किया करते थे। वो ऐसे दिखाई देते थे कि जो आजकल अपन साइंस फिक्शन मूवी देखते हैं ना, तो बड़े बड़े डरावने, बड़े बड़े दांत, खूंखार, ऐसे वाकई में एग्जिस्ट करते थे जो अब अपन मूवीज के अंदर देखा करते हैं। एक, एक और मूवी आई थी शार्क करके, उस मूवी का नाम मैं मिस कर रहा हूँ, उसमें जेसन स्टेथन था, एक बॉलीवुड हॉलीवुड का एक्टर है जेसन स्टेथन, वो गंजा सा, जो ट्रांसपोर्टर मूवी के अंदर एक गंजा सा हीरो है ट्रांसपोर्टर मूवी के अंदर, जो भी फास्ट एंड फ्यूरियस के अंदर भी आया था। फास्ट एंड फ्यूरियस में रॉक के अगेंस्ट था वो, वो गंजा था जेसन स्टेथन ट्रांसपोर्टर मूवी का हीरो। उसी की एक मूवी आई थी, उसमें शार्क होती है, तो शार्क की बहुत पुरानी प्रजाति होती है जो विलुप्त हो चुकी होती है, वो जाने कहाँ से निकल के आ जाते हैं और फिर वो हमला करते हैं सबके ऊपर। तो मूवी का अगर मुझे कभी नाम याद आएगा तो मैं आने वाले लेक्चर्स में आपको बताऊंगा, लेकिन हाँ बहुत इंटरेस्टिंग मूवी है और उससे आप अंदे, अंदेशा लगा सकते हो कि वो इतने डरावने हुआ करते थे, सारे नहीं, कि उसके ऊपर मूवियाँ जो है वो बनाई जाती है, देख के पता पड़ रहा है। तो जो एमोनाइट था ये एक मॉलस्क था, इसका स्पाइरल कॉइल शेल है और ये 180 मिलियन ईयर्स पुराना है। एक मिलियन का मतलब होता है टेन टू द पावर सिक्स। ये बच्चों आपको बात ध्यान रखनी है। तो बच्चों डायनासोर के बारे में किसने नहीं सुना? आजकल बच्चों ने डायनासोर के इतनी मूवियाँ देख ली, इसमें सबसे फेमस है जुरासिक पार्क। तो डायनासोर से हर एक बच्चा, हर एक इंसान वाकिफ है। अगर किसी गांव में भी जाके आप पूछो कि डायनासोर क्या होता है, तो मेरा ऐसा मानना है कि उन दस जनों में से एक जना तो बोल ही देगा यार डायनासोर ये होता है, अगर वो पढ़े लिखे भी नहीं होंगे तो, क्योंकि आजकल मोबाइल सबके पास है, मूवीज सब देखते हैं, टेलीग्राम सभी के पास है, तो मूवीज आई जाती है कहीं ना कहीं किसी भी जरिए से। तो डायनासोर के बारे में सब वाकिफ है और डायनासोर का खुद का मतलब ही होता है टेरिबल लिजर्ड, खतरनाक छिपकली। तो डायनासोर भी अब फॉसिल ही मिलते हैं उनको, डायनासोर वाकई में हुआ करते थे। आ, कई बच्चों को ऐसा लगता है कि यार ये मूवी है, ये मूवी नहीं है, ये एक सच्चाई के ऊपर, हालांकि कहानी जो है मूवी की वो काल्पनिक है, लेकिन ये जानवर वाकई में हुआ करते थे। जो एस्टिमेट एज होती है डायनासोर की, वो सबसे पहले जो आए थे वो आए थे 250 मिलियन ईयर्स अगो और वो एक्सटिंक्ट हो गए 65 मिलियन ईयर्स अगो। तो ये है डायनासोर के बारे में जानकारी। अच्छा, थोड़ा सा और बता दूं कैसे एक्सटिंक्ट हुए थे उसके बारे में कई सारी थ्योरीज है, लेकिन जो सबसे कॉमन मानी गई है थ्योरी वो ये कि एक बड़ा सा आकार से एक मीटियोर यानी उल्का पिंड तेजी से आके गिरा। जब वो हवा, जब वो अंतरिक्ष से तेजी से आके गिर रहा था तो उसने इतनी हीट पैदा कर दी कि एनवायरनमेंट गर्म हो गया। जब नीचे आके गिरा, कोलिजन हुआ, तो ऐसी तबाही मची कि सारे के सारे डायनासोर ही खत्म हो गए और जो छोटे छोटे जानवर से कॉकरोच वगैरह हो गए जो जमीन के नीचे छुप गए वो बच गए, बाकी जो नहीं छुप पाए वो खत्म हो गए और बाकी जो बच गए वो भूख की वजह से, बीमारी की वजह से डायनासोर मर गए। तो इस तरह से डायनासोर खत्म हुए। उल्का पिंड आया, उसके आने से बहुत हीट प्रोड्यूस हुई, फिर उल्का पिंड टकराया, तबाही मची, सुनामी आई, हीट जनरेट हुई, डायनासोर मर गए, जो बच गए वो भूख के मारे मर गए, बीमारियों से मर गए। तो ये थ्योरी जो है बच्चों बताई जाती है, अब यूट्यूब पे देखना, बहुत अच्छा एनिमेशन वीडियोस का अवेलेबल है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Darwin theory of evolution important topic है, तो इसके ऊपर आप फाइव स्टार लगा सकते हैं। इसका पूरा नाम है चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन। इसने थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन दी थी और इसकी फेमस बुक थी, इसका नाम था ओरिजिन ऑफ स्पीशीज।
मेरे साथ बोलिए चिंटू बेटा, जल्दी से क्लास वाले बच्चों को बता क्या नाम था साइंटिस्ट का। सर चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन। उसकी बुक का नाम क्या था? बुक का नाम था द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज। उसने कौन सी थ्योरी दी थी? उसने थ्योरी दी थी द थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। तो ये तीन बातें बच्चों आपको ध्यान रखनी है। बुक का नाम था द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, थ्योरी का नाम था द थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। ये जो थ्योरी होती है ये plant as well as animals दोनों पे ही अप्लाई कर दी जाती है। This theory applies to plants as well as animals. Scientist का नाम क्या था? Charles Robert Darwin. Theory of evolution दी थी, बुक का नाम था ओरिजिन ऑफ स्पीशीज। क्या कॉन्सेप्ट दिया था? थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। और ये थ्योरी इनकी नेचुरल सिलेक्शन के प्लांट के साथ एनिमल्स पे भी अप्लाई होती है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। Darwin theory of evolution. Darwin ने क्या समझाया कि किसी भी पॉपुलेशन की अपन बात करें तो वहां पे आपको वेरिएशन देखने को मिलती है। वेरिएशन होता है क्या? विभिन्नताएं। अगर आपको याद हो, मैंने आपको पिछले लेक्चरों में पढ़ाया था कि जो ह्यूमन बींग्स हैं उनका जो ईयर लोब होता है कईयों में फ्री होता है, मेरे में फ्री, कईयों में चिपका हुआ होता है, उसको बोलते हैं अटैच्ड ईयर लोब। तो वेरिएशन का मतलब डिफरेंसेस। तो अगर अपन किसी पर्टिकुलर स्पीशी की या पॉपुलेशन की बात करें उसमें वेरिएशन देखने को मिलती है। कईयों के पास फेवरेबल वेरिएशन होती है, कईयों के पास नहीं होती है। अब हालांकि हर एक स्पीशी के मेंबर्स रिप्रोड्यूस करते हैं और बहुत सारे ऑफस्प्रिंग्स को बनाते हैं, लेकिन फिर भी जो पॉपुलेशन होती है वो कांस्टेंट रहती है नेचुरली। ये ऑर्गेनिज्म कोई भी बर्थ कंट्रोल मेथड को अप्लाई नहीं करते, फॉलो नहीं करते, ये फैमिली प्लानिंग नहीं करते हैं, बट फिर भी इनकी जो पॉपुलेशन होती है वो रफली या फेयरली कांस्टेंट रहती है नेचुरली। ऐसा क्यों? क्योंकि इनके बीच में स्ट्रगल होता है, कॉम्पिटिशन होता है फूड के लिए, स्पेस के लिए और मेटिंग के, मेट यानी पार्टनर के लिए। भाई गर्लफ्रेंड्स के लिए लड़ाइयाँ करते हैं आपस में। जो स्ट्रगल है सर्वाइवल का वो अनफिट इंडिविजुअल्स को खत्म कर देता है। भाई जो कमजोर था, फिट नहीं था, वो एलिमिनेट हो गए, और जो बच गए उन्हें बोलते हैं फिट इंडिविजुअल, क्योंकि उनके पास फेवरेबल वेरिएशन थी। क्योंकि उनके पास फेवरेबल वेरिएशन थी वो सर्वाइव कर पाए, नेचर ने उन्हें सेलेक्ट किया, इसी को बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन। समझिए इसको, बहुत सिंपल सी बात है। एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। भाई एक गधों की पॉपुलेशन है, एग्जाम्पल के तौर पे लीजिए गधों की पॉपुलेशन है। अब ऐसा अज्यूम करो कि घास पूरी खत्म हो गई और एक पेड़ जो लंबा है उसके ऊपर एक पत्ती है, तो जो गधा जो लंबा होगा यानी उसके पास फेवरेबल वेरिएशन है, वो लंबी गर्दन की मदद से उन पत्तियों को खा जाएगा, सर्वाइव कर जाएगा। लेकिन जो छोटे गधे हैं वो नहीं खा पाएंगे, वो डेथ, उनकी डेथ हो जाएगी, भूख से वो मर जाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ। तो जो लंबाई थी उस डोंकी के पास वो फेवरेबल साबित हुई। इट मीन्स नेचर ने उस वेरिएशन को सेलेक्ट करा, उस, उस ऑर्गेनिज्म को सिलेक्ट करा सर्वाइव करने से बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन।
क्योंकि उस डोंकी के पास फेवरेबल वेरिएशन थी हाइट की, जिसने उसे बचाया भूख से मरने से, तो ये क्या हो गया, फेवरेबल वेरिएशन हो गया। और क्योंकि नेचर ने सेलेक्ट किया यार, मैं नेचर ने उसको सेलेक्ट किया, भाई तेरी लंबी गर्दन तू खा पा रहा है, तू सर्वाइव करने के काबिल है, इसको बोलेंगे थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन या फिर सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, क्योंकि वो फिट था, fit in terms of length. हो सकता है लेंथ इस केस के अंदर जो लंबाई है वो फेवरेबल हो सकती है, हो सकता है कोई और ऐसा केस है इसमें जो लंबाई वो अनफेवरेबल हो जाए, तो लंबाई वाला जो फेवरेबल वेरिएशन है वो अनफेवरेबल हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो ये सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करता है और सिचुएशन पे निर्भर करता है कि जो वेरिएशन है वो फेवरेबल है या अनफेवरेबल है। तो यहाँ पर इस गधे की किस्मत वाली बात थी कि जो लंबाई का जो वेरिएशन है वो फेवरेबल हो गया और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की कैटेगरी में वो फर्स्ट आ गया। तो डिपेंड करता है। तो बेसिक कॉन्सेप्ट प्यारे बच्चों आपको समझ में आ गया होगा जो मैं यहाँ पर समझाना चाह रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिन इंडिविजुअल के पास फेवरेबल वेरिएशन होती है वो इन वेरिएशन को आगे पास ऑन करेंगे जनरेशन से जनरेशन, और ये वेरिएशन इकट्ठी होगी और एक नई स्पीशी को जन्म देगी, और इसी को बोलते हैं अपन speciation. The formation of new species is known as speciation. लिख देता हूं मैं यहाँ पे, formation of new species is known as variation. ठीक है बच्चों, अब नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है भाई? बहुत सिंपल सी बात है, अगर कुछ वेरिएशन है जो आपके काम आ रही है, आपके लिए फेवरेबल साबित हो रही है, इट मीन्स नेचर ने आपको सेलेक्ट किया है जिंदा रहने के लिए, रिप्रोड्यूस करने के लिए और उस वेरिएशन को आगे बढ़ाने के लिए, इसे बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। इसमें जो कुछ भी सिलेक्शन हो रहा है या जो सर्वाइवल हो रहा है वो नेचुरली हो रहा है, किसी भी ह्यूमन के इंटरफेरेंस के बगैर। So it is a process of evolution of a species whereby characteristic which help individual organism to survive and reproduce. Reproduce जरूरी है, ये तो रिप्रोड्यूस नहीं करेगा तो वेरिएशन आगे पास ऑन नहीं होगी, ठीक है। और जिनके पास फेवरेबल वेरिएशन नहीं थी वो सर्वाइव नहीं कर पाए और आगे रिप्रोड्यूस नहीं कर पाए। तो जो जेनेटिक वेरिएशन है वही रॉ मटेरियल है एवोल्यूशन के लिए, क्योंकि वेरिएशन नहीं आएंगे तो बॉडी डिजाइन में चेंजेस नहीं आएंगे, और इसी चेंज इन बॉडी डिजाइन को ही तो एवोल्यूशन बोला जाता है बच्चों। एवोल्यूशन के सिंपल सरल भाषा में आपको बता दूं, the process of formation of more complex body design from the simpler one is known as evolution. तो वेरिएशन नहीं आएगा तो चेंजेस नहीं आएंगे, अब चेंजेस नहीं आएंगे तो नई स्पीशी कैसे बनेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं ना। स्पीसिएशन बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, the process in which new species form is known as speciation. Simple सी सरल सुंदर डेफिनेशन। स्पीशी क्या होती है? वो ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म जो एक जैसे दिखते हैं और आपस में रिप्रोड्यूस करने में केपेबल हैं, और जो उनके बेबी होते हैं वो भी फर्टाइल होते हैं। फर्टाइल का मतलब होता है केपेबल ऑफ रिप्रोड्यूसिंग। लिख लीजिए, नहीं पता तो फर्टाइल का मतलब होता है यहाँ पर प्यारे बच्चों capable of reproduction. Fertile means capable of reproduction. तो what is species? Species is a group of similar organism which are capable of, uh, interbreeding. देखो इंटरब्रीडिंग या ब्रीडिंग का मतलब होता है reproduction, and they produce baby which are also fertile. मतलब उनके जो बेबी हैं वो भी रिप्रोड्यूस करने में केपेबल हैं। बेबी बोल दो, ऑफस्प्रिंग बोल दो, प्रोजेनी बोल दो, एक ही बात यहाँ पर निकल के आती है। जो ह्यूमन बीइंग्स जो एक दूसरे से इतने अलग अलग दिखते हैं, मेरी शक्ल बहुत अलग है, मेरी वाइफ की शक्ल अलग है, मेरी सिस्टर की शक्ल अलग है, आप बच्चों की शक्ल अलग अलग है, आप बच्चों भी आपस में अलग अलग हो, तो इतनी विभिन्नताएँ होते हुए भी अपन एक ही स्पीशी को बिलोंग करते हैं जो कि होमो सेपियंस, और सब मिलजुल के साथ में रहते हैं। और जो ह्यूमन बीइंग्स जब अपने बेबी को प्रोड्यूस करते हैं तो मोस्ट ऑफ द केसेस में जो बेबी होते हैं वो भी फर्टाइल होते हैं। फर्टाइल का मतलब they are also capable of reproduction, they are capable of reproduction. Now moving forward, how new species are formed from the existing species of various population. अब बच्चे सोच रहे होंगे यार सर ने बोल दिया कि नई स्पीशी बन जाती है एग्जिस्टिंग स्पीशी से मिलियंस ऑफ ईयर्स बाद, और धीरे धीरे चेंजेस आते हैं, वो चेंजेस इकट्ठे होते हैं और इतने चेंजेस आ जाते हैं कि वो एक नई स्पीशी अपने आप में बन जाती है, उसको बनने में बहुत सदियां लग जाती हैं, सर ने बोल दिया। लेकिन बनती कैसे, वीजे सर ने ये नहीं बताया। चिंटू बेटा क्या बच्चों को बताई जाए ये बात? जी सर बिल्कुल बताई जाए। तो आगे बढ़ते हैं, अब अपन डिस्कस करेंगे कि कैसे नई स्पीशी जो है प्यारे बच्चों बनती है। तो बेसिकली सिलेबस में अपने तीन, अ, बताए गए हैं पॉइंट्स। पहला है ज्योग्राफिकल आइसोलेशन, दूसरा है जेनेटिक वेरिएशन, थर्ड है variation cause in individual due to natural selection. तो इस टॉपिक को आप विराट कोहली टॉपिक लगा दीजिए, लिख दीजिए वी के टॉपिक, तो अपने विराट टॉपिक, विराट कोहली टॉपिक। तो पहले अपन डिस्कस करेंगे ज्योग्राफिकल आइसोलेशन। देख के पता पड़ रहा है बच्चों, मतलब पॉपुलेशन के अंदर खाई आ जाती है, कुआं आ जाता है, दो प्रेमियों को मिलने नहीं देता, भाइयों को मिलने नहीं देता, जुदा जुदा करके रखता है। तो इसमें क्या होता है बेसिकली जो पॉपुलेशन होती है उसमें बैरियर आ जाते हैं, रुकावटें आ जाती हैं, जैसे पहाड़ियां आ गई, नदियां आ गई, समुंदर आ गए। इससे क्या होता है, इन पॉपुलेशन के बीच में जीन का फ्लो नहीं हो पाता है। जीन फ्लो नहीं होने का मतलब है आपस में सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे। जब सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे तो धीरे धीरे करके ये अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडेप्ट करते जाएंगे, चेंजेस लाते जाएंगे और ये सब आपस में एक अलग ही रूप ले लेंगे। देखिए स्नेल गिवन है, अब बीच में ये खाई सी आ गई, तो ये वाला स्नेल की पॉपुलेशन इस स्नेल की पॉप, देखिए कितना प्यारा डायग्राम है। देखिए ये पर्टिकुलर एक गुच्छा जा रहा है, एक ग्रुप जा रहा है, ये एक सिंगल पॉपुलेशन है ना, मैंने भी रियलाइज नहीं किया क्या समझाना चाह रहा था गहराई में, लेकिन इसकी बात बहुत गहरी। देखिए एक ग्रुप गुच्छा जा रहा है, एक ग्रुप जा रहा है पॉपुलेशन का, स्नेल का, कुछ खाई के इस साइड निकले, कुछ खाई के इस साइड निकल गए। अब खाई जो है वो एक रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन करवाई, यानी आपस में रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रही है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या आ गया, गैप आ गया। अब गैप आ गया तो ये अपने इन्वायरमेंट हैबिटेट के अकॉर्डिंग अपने आप को ढालेंगे, अडेप्ट करेंगे। ये इधर वाले अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडेप्ट करेंगे, धीरे धीरे बॉडी में चेंजेस आएंगे। लेकिन क्योंकि जीन का फ्लो नहीं हो रहा है, रिप्रोडक्शन नहीं हो रहा है, तो कोई जेनेटिक मटेरियल पास ऑन नहीं होगा, एक्सचेंज नहीं होगा। ये अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अडेप्ट होंगे, ये अडेप्ट और अडेप्ट हो के वेरिएशन हो के एक नई स्पीशी ही बन जाएंगे। और ये इतनी नई स्पीशी होगी कि बाद में ये रिप्रोडक्शन के काबिल ही नहीं रहेंगे, बिल्कुल अलग हो जाएंगे, बिल्कुल ही चेंज हो जाएंगे। पहचान ही नहीं पाओगे कि यार ये दोनों जो है इनका एक कॉमन एंसेस्टर था, इतने चेंजेस इनके अंदर आ जाएंगे। इसी को बोलते हैं स्पीसिएशन। और कौन सा था ये, ज्योग्राफिक आइसोलेशन। तो बेसिकली ज्योग्राफिकल आइसोलेशन क्या करता है कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन क्रिएट करते थे। आगे बढ़ते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। यार जेनेटिक ड्रिफ्ट नाम आते हैं बच्चों, मुझे टोक्यो ड्रिफ्ट मूवी याद आता है, और फास्ट एंड फ्यूरियस जो मूवी सीरीज है ना उसकी टोक्यो ड्रिफ्ट मूवी मेरी आज तक की one of the most favourite है। उसमें जो कारों को ऐसे ड्रिफ्ट करवाता है, वो एक सीन आपको याद होगा बच्चों, जिसमें एक बिल्डिंग के, बिल्डिंग के अंदर वो लोग है ना ड्रिफ्टिंग कॉम्पिटिशन लगा, उसमें बिल्डिंग के अंदर कैसे वो ड्रिफ्ट कराते हुए कार को लेके जाते हैं, वो सीन आज तक मेरे दिमाग में जो है जहन में रहता है। तो बेसिकली क्या होता है जेनेटिक ड्रिफ्ट के अंदर, इसमें क्या होता है, जीन फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है बाय लक, किस्मत का खेल है पूरा पूरा। समझाता हूं कहना का मतलब है क्या, by luck change in gene frequency. अब देखिए इसमें कुछ, अ, दो तरह के बीटल्स हैं, कुछ ब्राउन कलर के हैं, कुछ ग्रीन कलर के हैं। तो ब्राउन कलर में ब्राउन कलर का जीन है और ग्रीन कलर में ग्रीन कलर का जीन है। अब कुछ भी हो, चलते चलते गंदी किस्मत के मारे इनके ऊपर पैर रख दिया एक आदमी ने, ये मैंने नहीं रखा, आप मुझे ब्लेम मत मानिए, मेरे पास ऐसा लेदर शू है भी नहीं। पैर रख दिया और इन ग्रीन कलर वाले जो है बीटल्स को मार दिया, तो जीन फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई, ग्रीन कलर के जो जीन्स थे वो कम हो गए, खत्म हो गए, ऐसा माने चलो। क्यों हुए? बाय लक, इसी को बोलते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। सो सरल भाषा में genetic drift is a mechanism of evolution. Basically evolution का मैकेनिज्म है इनमें अलील जीन, अलील का मतलब जीन होता है जीन फ्रीक्वेंसी, अलील मतलब gene frequency of a population change due to chance, किस्मत से। यार ये बात समझ में, इसी को बोलते हैं अपन जेनेटिक ड्रिफ्ट। भाई इनकी किस्मत खराब थी इसलिए बेचारे पैर के नीचे दब गए और इनके जो जीन है वो इस वाले पॉपुलेशन में खत्म हो गया। जेनेटिक ड्रिफ्ट स्मॉल पॉपुलेशन में ही ऑब्जर्व कर सकते हो, it is observed in small population. ये पॉइंट भी आप ध्यान रखना।
It is observed in small population. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एवोल्यूशन ऑफ आईज। अब बच्चों आंखें कैसे हैं, आंखें तो छोड़ो, ये pj sir के तो चश्मा लग गया। ये चश्मा क्यों लगा बच्चों? मतलब मैं वीडियो गेम्स का जो था फैन था बहुत बड़ा। हाँ मैं पढ़ाई करता था, ऐसी बात नहीं मैंने पढ़ाई नहीं करी, मैंने प्रॉपर पढ़ाई करी है और मैं एक रजिस्टर्ड मेडिकल फार्मासिस्ट भी हूँ। हालांकि मेरा जो प्रोफेशन है वो पढ़ाने का है, बट मैंने पढ़ाई करी है। आप ये मत सोचिए pj sir जो दिन भर वीडियो गेम खेलते थे इसलिए उनके जो है चश्मा लग गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ वीडियो गेम इसके लिए जिम्मेदार जरूर है, आप कह सकते हो ऐसा, क्योंकि मेरा फोकस वहाँ पर था। लेकिन और भी कई चीज़ें होती है, जेनेटिकली होता है। मेरा न्यूट्रिशन था उस टाइम इतना अच्छा नहीं हुआ करता था, मैं ध्यान नहीं देता। यार छोटे होते हैं ध्यान नहीं रहता क्या चीज़ अच्छी है। जो अब अवेयरनेस आई है, पहले इतनी अवेयरनेस नहीं थी, तो जो समझ में आता था वो खाते थे, मैगी चाउमीन ये सब ज़्यादा मैं खाता था। तो मेरे ख्याल से कुछ विटामिन मिनरल की डेफिशिएंसी से मुझे जो है डिसऑर्डर हो गया, जिसमें चश्मा मेरा लग गया। लेकिन अब मुझे दोष मत दो, आप में से ऑलमोस्ट कई सारे बच्चों के चश्मा लगा होगा जो मुझसे बहुत छोटे हैं, है ना। तो यहाँ पे चलो आंखों की बात अपन करते हैं। तो सबसे प-, ये जो है बच्चों फ्लैट वर्म है, इसको प्लेनेरिया भी अपन बोलते हैं। ये एक फ्लैट वर्म है, इसको प्लेनेरिया भी अपन बच्चों बोलते हैं, ठीक है। You can write down flat worm here. I love red colour, I don't want black colour, red colour is more highlighted. तो अपन रेड कलर बच्चों यहाँ पर चूज करेंगे। हम्म, तो आप लिख दीजिए फ्लैट वर्म। तो बच्चों जो फ्लैट वर्म है, सबसे पहले जो आईज आई थी रूडिमेंट्री आई, बहुत बेसिक आई स्ट्रक्चर, इनको आई स्पॉट्स भी बोल सकते हो। मतलब ये देख तो नहीं सकते लेकिन इन्हें पता, ये पता लगा सकते हैं कि यार कहाँ पे अंधेरा है कहाँ पे रोशनी है, इतनी ये चीज़ ये भाप सकते हैं। मतलब ऐसे देख नहीं पाएंगे, यहाँ पे pj sir है, यहाँ पे कैमरा है, यहाँ पे स्क्रीन चली, सब इन्हें नहीं दिखाई देगा, लेकिन ये पता पड़ जाएगा यार यहाँ पर रोशनी और यहाँ पर अंधेरा, ये पता लगा सकते हैं, which can detect light. Flat worm की यहाँ पर बात हो रही है। तो ऐसी बेसिक आई डेवलप हुई जिसे आई स्पॉट बोला गया, फिर रूडिमेंट्री आई बोला गया। और यहाँ से देखिए कितनी कॉम्प्लेक्स आईज अपनी हो गई हैं, अपनी तो कुछ भी नहीं है। जो ईगल होते हैं, हॉक होते हैं, जो इतनी ऊंचाइयों पे उड़ते हैं, इतने किलो, सेवरल किलोमीटर्स हाइट पे उड़ते हैं और वहां से वो नीचे देख लेते हैं कौन सा जानवर का शिकार करना है, उनकी तो कितनी डेवलप्ड आई साइट होगी। तो ये तो, ये तो बहुत बेसिक थी। और अब देखो आई साइट किस लेवल पे पहुंच चुकी, किस वजह से चिंटू पता किस वजह से? सर एवोल्यूशन की वजह से। एवोल्यूशन कैसे आया सर? वेरिएशन की वजह से। जो फेवरेबल वेरिएशन थी उसको नेचर ने सेलेक्ट करा, उसको बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन या फिर सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। और इसी वजह से सर जो फिटेस्ट ऑर्गेनिज्म था उसने रिप्रोड्यूस करा, अपनी जो कैरेक्टरिस्टिक थी उसको आगे पास ऑन किया और उससे वो एक नया रूप लेकर आई, एक नई स्पीशीज बनी या फिर मोर डेवलप्ड एडवांस ऑर्गेनिज्म निकल कर यहाँ पर आया। चलिए आगे बढ़ते हैं ना। एवोल्यूशन ऑफ, देखिए कितना मतलब ये डायग्राम देखते मुझे इतना प्यारा लगा, मुझे लगा यार यही डायग्राम मुझे लेना चाहिए। मतलब कितने सुंदर इसके पर हैं आप देखिए, और कितनी खुशी से ही उड़ रहा है। ठीक है, हालांकि गुस्सा दिखा रहा है आंखों में, लेकिन दिल में इसके प्यार है बच्चों। तो <laughs> तो समटाइम्स Evolutionary changes produced in an organism for one purpose become more useful for an entirely different purpose. समझिए है क्या इसका मतलब? कई बार क्या होता है, एवोल्यूशन जो होता है वो एक फीचर जो लेके आता है वो किसी अलग पर्पस के लिए होता है, लेकिन धीरे धीरे वो पर्पस ही पूरा चेंज हो जाता है। ये जो आप इसके पंख देख रहे हो इतने खूबसूरत, जिनकी मदद से ये उड़ रहा है, ध्यान सुना, उड़ रहा है, इट्स फ्लाइंग। पहले जो फेदर थे इनका काम था ठंड से बचाना, इंसुलेशन। पहले जो बर्ड्स के फेदर हुआ करते थे जो इवॉल्व हुए थे वो इंसुल ठंड से बचाने के लिए हुए थे, लेकिन धीरे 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 ये उड़ने के काम में आने लग गए। तो इस तरीके से बच्चों वेरिएशन भी आते हैं और चेंजेस भी होते हैं। तो ये ऐसा हुआ एवोल्यूशन ऑफ फेदर। पहले अपन ने पढ़ा एवोल्यूशन ऑफ आइज में प्लेनेरिया के एग्जाम्पल से समझा, फिर अपन ने बर्ड के फेदर के एग्जाम्पल से समझा कि पहले फेदर जो थे वो इंसुलेशन, जैसे अपन स्वेटर पहनते ठंड से बचाते हैं, वैसे इनके जो पंख हुआ करते थे वो ठंड से बचाने के काम में आते थे, लेकिन धीरे धीरे उड़ने में काम आने लग गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एवोल्यूशन बाय आर्टिफिशियल सिलेक्शन, समझना इस बात को बच्चों, नेचुरल सिलेक्शन और आर्टिफिशियल सिलेक्शन में सिर्फ एक ही अंतर है कि नेचुरल सिलेक्शन अपने आप होता है, नेचुरल तरीके से होता है, और आर्टिफिशियल सिलेक्शन में ह्यूमन बीइंग्स अपना इंटरफेरेंस कर देते हैं। जहां पर ह्यूमन बीइंग्स ने इंटरफेयर किया वहीं पर ही मामला जो है वो चेंज हो जाता है, नेचुरल शब्द वहां से हट जाता है। तो नेचुरल सिलेक्शन में क्या होता है, फेवरेबल जो वेरिएशन होते हैं, फेवरेबल वेरिएशन वेरी करते हैं कंडीशन टू कंडीशन। भाई जब लंबी गर्दन फेवरेबल हो गई थी, अब सोचो कि घास उग रही है नीचे, तो वही लंबी गर्दन अब अनफेवरेबल हो जाएगी, लंबी गर्दन को बार बार नीचे झुकाने में कितनी दिक्कत होगी। तो ये भी कंडीशन से कंडीशन वेरी करता है। भाई उस कंडीशन में आपके जो वेरिएशन थी वो फेवरेबल बन गई, तो आपको नेचर ने सिलेक्ट कर लिया और आपको बोल दिया सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। दूसरी सिचुएशन में हो सकता है आप जीरो ही बन जाओ, फिर तो छोड़ो आप बिल्कुल लूजर बन जाओ। तो, तो यहाँ पे सारा करता धरता जो है वो नेचर है और नेचुरल एटमॉस्फेयर है। लेकिन यहाँ पर ह्यूमन बीइंग्स लोभी होते हैं, लालची होते हैं, और इसी लालच की वजह से वो नेचर से छेड़छाड़ करते हैं और अपने बेनिफिट के लिए उसमें बदलाव लेकर के आते हैं। सो आर्टिफिशियल सिलेक्शन होता क्या है, आप उन सब कैरेक्टरिस्टिक को आइडेंटिफाई कर लो जो आपके काम की हैं। Identification of desirable traits, traits character एक ही बात है, चाहे वो प्लांट है या फिर एनिमल हो, और कुछ ऐसे काम करो कि आप उन ट्रेट्स को एनहेंस कर दो और आगे पास ऑन कर दो, उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है वाइल्ड कैबेज, जो कि एंसेस्टर, मैं समझाऊंगा आपको बच्चों।
या इसको ऐसे समझिए, अपन आजकल डॉग ब्रीड्स देखते हैं, पहले इतनी डॉग की ब्रीड्स यानी वैरायटी नहीं होती। देखो डॉग ब्रीड का मतलब होता है क्या है, पहले जब बहुत पहले बात को जो आप इतने नए नए प्रकार के कुत्तों की वैरायटी देख रहे हो वो नहीं हुआ करती थी। पहले बिल्कुल सिंपल कुत्ते हुआ जाते, जंगली कुत्ते या फिर देसी कुत्ते। अब जितनी वैरायटी आ गई है तरह तरह की, मतलब डॉग की ब्रीड में भी अलग अलग वैरायटी देखने को मिल गई। क्यों? ये ब्रीडिंग का ही नतीजा है। जो ब्रीडर्स होते हैं उन्होंने देखा यार इसके ऊपर पीले फर एक कुत्ता है, उसके ऊपर काला फर है, उन्होंने बोला यार इस कुत्ते के ऊपर काला फर है, एक के ऊपर व्हाइट फर है, तो उसने बोला यार व्हाइट फर वाले कुत्ते की डिमांड ज़्यादा है, तो उन्होंने कुछ ऐसी ब्रीडिंग कराई, ऐसी रिप्रोडक्शन प्रैक्टिस करवाई कि इससे जो आने वाली जनरेशन है वो व्हाइट फर की होने लगी। अरे यार लंबी नाक वाले कुत्ते ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। तो इस तरीके से अलग अलग कुत्तों के बीच में रिप्रोड्यूस करवाया ताकि जो बेबी निकल के आया उस पर निकल के आया उसमें वो प्रॉपर्टी हो जो ह्यूमन को पसंद आ रही। गलत बात है ना बच्चों, आप समझे इस बात को। जब दो अलग अलग वैरायटी है तो आपस में रिप्रोड्यूस वैसे भी वो प्रेफर नहीं करते, ठीक है, वो अपने ही ग्रुप में रिप्रोड्यूस करना प्रेफर करते हैं। लेकिन आप, लेकिन जो ह्यूमन बींग्स हैं, ब्रीडर्स हैं, देखो लीगल इलीगल अलग अलग बातें, लेकिन कई लोग क्या करते हैं, मेल प्रैक्टिस करते हैं भाई, अलग अलग वैरायटी के बीच में रिप्रोडक्शन करवाते हैं ताकि कोई ऐसा बेबी निकले जिसमें वो सारी प्रॉपर्टी हो जो ह्यूमन चाहते हैं। लेकिन उनके साथ तो गलत ही हो रहा है ना प्यारे बच्चों, हो सकता है। और इस, इस प्रैक्टिस के दौरान उन कई कुत्तों में बीमारियां भी आ जाती हैं जिनके चलते वो जल्दी मर जाते हैं। तो ये चीज़ गलत है, इसी को बोलते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन। हालांकि कई जगह सही भी है, कई जगह गलत भी, हर चीज़ के देखो दो पहलू होते हैं हर सिक्के के, यहाँ पे भी दो पहलू हैं, तो अपन यहाँ पे डिस्कस करते हैं पॉजिटिव के साइड। तो इसमें कैबेज का एग्जाम्पल है। सबसे पहले जंगली पत्ता गोभी आया करती थी, वाइल्ड कैबेज इस तरह की कुछ दिखाई पड़ती थी। अब जो आप खा रहे हो पत्ता गोभी, ब्रोकली जो कि बेस्ट प्राइस में मिलती है, ब्रोकली मैंने खा रखी है, बिल्कुल ही वाहियात सड़ी होती है। हेल्थ की बात नहीं ना, टेस्ट वाइज अगर आपने खाई हो तो आप जिन बच्चों ने खाई है इसकी सब्जी वो मुझसे पूरे तरीके से एग्री करेंगे कि इनका टेस्ट बहुत ही सड़ा सा आता है। मतलब मैं शौक शौक से लाया, मैं बेस्ट प्राइस गया, बेस्ट प्राइस में आप जाओ वहाँ पे एक फ्रीज चैम्बर होता है, सीधा सीधा जाओ वहाँ पे फ्रोजन चैम्बर आता है बिल्कुल डेयरी प्रोडक्ट के पास में, वहाँ पे खुले से रंग बिरंगी सब्जियाँ मन करता है सारी की सारी ले लें, लेकिन जेब देख के लगता है नहीं यार जो लिमिट है उतनी ही अपन लेंगे। वहाँ पे ब्रोकली भी होती है, तो ब्रोकली लेके आए, मम्मी ने मना किया बट फिर भी मैं जिद मचा के लेके आया। जब उसकी सब्जी बनी तो ये मानो कि एक निवाला भी मुंह में नहीं जा पाया, ठीक है। तो मैंने पत्ता गोभी खा रखी है, ब्रोकली भी खा रखी है, फूल गोभी सभी ने खाई है, कोल राबी भी खा रखी है, काले नहीं खाई मैंने, केल केल बोला, केल काले बोला, ये मैंने नहीं खाई। बाकी कैबेज खा रखी है, ब्रोकली खा रखी है, कॉलीफ्लावर, कोल राबी, ये सीजनल, ये सीजनल आती है और बहुत टेस्टी होती है। इसको ना ऐसे सलाद के रूप में खाते हैं, मम्मी इसको गांठ गोभी भी बोलते हैं हिंदी में। अगर मैं सही समझ रहा हूँ इसको देख के, इसको हिंदी में गांठ गोभी बोला जाता है। मतलब बहुत सैलड के रूप में आप काटो मस्त, अंदर से हरी हरी होती है, अरे वाइट कलर की होती है अंदर से हल्की सी, और बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है, मतलब मज़ा सा आएगा और यूनिक डिफरेंट होगी, खीरे जैसा टेस्ट आएगा, हल्का सा अलग होगा लेकिन बढ़िया होती है, टेस्टी होती है। इसकी तो बात ही मत करो। तो टॉपिक पे आते हैं अपन।
तो पहले जो हुआ करती थी वो जंगली पत्ता गोभी, वाइल्ड कैबेज हुआ करती थी, इस तरीके से दिखाई पड़ती है। फिर ह्यूमन बीइंग ने अपने अपने अनुसार इसमें बदलाव करके ये नई प्रजातियां पैदा कर दी। जो पत्ता गोभी थी उसमें पत, जिनको पत्तियों के बीच में कम डिस्टेंस चाहिए था, कैबेज निकल के आ गई। अरेस्टेड फ्लावर डेवलपमेंट चाहिए तो ब्रोकली निकल के आ गई, कॉलीफ्लावर, कोहल राबी, काले। तो ये सब क्या करा, हर एक फार्मर ने या फिर हर एक इंडिविजुअल ने अपने अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार रिक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर फोकस किया और एक नई नई वैरायटी को डेवलप कर दिया। ये कैसे डेवलप करी इसके ऊपर अपन डिस्कस नहीं करेंगे, बट ये मान के लो कि इसके रिक्वायरमेंट के रिकॉर्डिंग अपने पर्सनल रिक्वायरमेंट या पब्लिक डिमांड को देखते उसने चेंजेस करे और ये नई नई वैरायटी उसने प्रोड्यूस कर दी, उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन। यहाँ पे नेचर का कोई रोल नहीं है, अगर नेचर का रोल होता तो ये चीज़ें अपन को नेचुरली मिलती है, बट नेचुरली वाइल्ड कैबेज ही मिलती है। इट मीन्स ये चीज़ें कब देखने को मिली, क्योंकि ह्यूमंस ने इसमें इंटरफेयर करा और अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको मॉडिफाई करा। तो ये है नेचुरल सिलेक्शन। क्लियर है बच्चों ये बात? अगर अपन को पता नहीं होता तो अपन ऐसा बोल ही नहीं सकते थे कि यार ये सारे जो हैं इनका एक कॉमन एंसेस्टर है, ये वाइल्ड कैबेज इनका एंसेस्टर है, ऐसा कोई भी नहीं बोल सकता था। चलो ये बात तो समझ में आ रही है भाई, अगर मैं इसको देखूं केल को, तो केल और वाइल्ड कैबेज ठीक है पत्तों पत्तों वाली तो मैं बोल सकता हूँ, एक बार तो मैं इसको भी बोल सकता हूँ गांठ गोभी बोल सकता हूँ, लेकिन पत-, ये देखो फूल गोभी, पत्ता गोभी, ब्रोकली, इनका तो कहीं दूर दूर तक शक्लें ही नहीं मिल रही हैं। तो क्योंकि अपन ने देख रखा है, ह्यूमन बींग्स ने कर रखा है, इसलिए अपन बोल रहे हैं भैया ये एंसेस्टर था और ये सारी वैरायटी हैं और सब नेचुरली नहीं की गई हैं, ये सब आर्टिफिशियल सिलेक्शन है। समझ पा रहे हो बात को? तो इतना ज़बरदस्त है चीज़ें तो अपन, ये तो मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो कॉमनली अपन लोग खाते हैं, और ये वेजिटेबल्स है, जानवर के साथ तो पता नहीं क्या क्या हो रहा है जो आपकी कल्पना के परे है, जो चीज़ें पता नहीं पड़ रही हैं, इलीगल चल रही हैं, वो तो अपन को पता ही नहीं है बच्चों। तो हो रही हैं ऐसी चीज़ें, रशिया में होती हैं, चाइना में होती हैं, ऐसे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। ठीक है, एक्सपेरिमेंट्स मैंने करा गलत हैं, लेकिन देखो कहीं ना कहीं गलत चीज़ तो गलत चीज़ है, हिंसा तो हिंसा ही है। यहाँ पर जानवर के साथ गलत हो रहा है, इलीगल प्रैक्टिसेस की जा रही हैं जिनमें उनकी हानि हो रही है, उनका जो ऑफस्प्रिंग है, भाई अब तुमने एक्सपेरिमेंट किया, चलो उसमें जिनके ऊपर किया उनको कोई नुकसान नहीं हो रहा है, बात समझ में आ रही है, लेकिन जो नया बेबी आ रहा है उसके नतीजन उसके साथ तो गलत ही हो रहा है ना बच्चों। चलिए ना, evolution should not be equated with progress. अब बच्चों को आमतौर पर ऐसा लगता है एवोल्यूशन हो रहा है तो ग्रोथ हो रही है, हम लोग डेवलप हो रहे हैं, एडवांस हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। एवोल्यूशन का सिंपल मतलब है कि formation of more complex body design from the simpler body design due to variation and accumulation of variation by natural selection. मतलब जो वेरिएशन, फेवरेबल वेरिएशन आ रहे हैं उसको नेचर सिलेक्ट कर रही है, फिर वो ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करके, रिप्रोड्यूस करके उस फेवरेबल वेरिएशन को आगे पास ऑन कर रहा है और चेंजेस होते जा रहे हैं, एक नई स्पीशी बन रही है और उसी को बोलते हैं एवोल्यूशन।
वेरिएशन आए, फेवरेबल वेरिएशन पास ऑन हुए, एक्यूमुलेट हुए और कई सालों बाद नेचुरल सिलेक्शन हो के एक नई स्पीशी बन गई। अरे इसको बोलते हैं अपन एवोल्यूशन। अब जो एवोल्यूशन हो रहा है इसमें विभिन्न प्रजातियां ऑब्टेन हो रही हैं और नेचुरल सिलेक्शन के दौरान हो रही हैं, लेकिन इसमें ये कहीं से कहीं तक नहीं बोला गया है कि वो बेटर ही होगा। आमतौर पे बेटर ही होता है, लेकिन ये गारंटीड नहीं है कि वो बेटर ही होगा। बहुत ही प्यारा एग्जाम्पल है बैक्टीरिया। इस धरती पे जो सबसे पहले आया था वो था बैक्टीरिया। इस धरती पे सबसे पहले आने वाला जीव बैक्टीरिया था और आज भी बैक्टीरिया आपको देखने को मिल जाएगा। कितना सिंपल बॉडी डिजाइन है। प्रोकैरियोटिक के बेचारा न्यूक्लियस भी नहीं है भाई के पास, तो आप देखो इस भाई के पास तो न्यूक्लियस भी नहीं है, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। अब इतना होने के बावजूद भी वो हर जगह देखने को मिल जाएगा, गर्म पानी के अंदर, डीप सी के अंदर, ठंडे हर जगह देखने को मिल जाएगा जहाँ पे ह्यूमन बींग्स भी नहीं रह सकते और नेचुरली रहता है मस्त। कितना सिंपल बॉडी डिजाइन है। सबसे पहले ये आया था और अभी भी वैसा ही है भाई, ठीक है, और फिर भी सर्वाइव कर पा रहा है। तो इट मीन्स यार एवोल्यूशन जो हुआ इसका मतलब ये नहीं कि एवोल्यूशन मतलब बेटर बॉडी डिजाइन है। ये जो बैक्टीरिया जो बहुत प्रिमिटिव है, प्रोकैरियोट का भी बॉडी डिजाइन बहुत बेटर है, तभी तो सर्वाइव कर पा रहा है ना। इसका मतलब ये बोलना गलत हुआ कि एवोल्यूशन का मतलब यहाँ पर प्रोग्रेसिव आमतौर पे होता है, गलत नहीं है, लेकिन हर केस में होगा ये सही नहीं है। अगर कोई बोले तो बैक्टीरिया का एग्जाम्पल सबसे बढ़िया है, समझा देना। ह्यूमन एवोल्यूशन देखिए, समझाने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बार बार इसी तरह के कई सारे डायग्राम मैं आपको दिखा चुका हूँ। सीधा थियरी पे आते ये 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 आई ना, ये चीज जो है इसने लाइफ ट्रांसफॉर्म कर दी। देखिए लोग भले ही मोबाइल को गलत बोलते हैं, लेकिन मैं उन लोगों को कॉन्ट्राडिक्ट करता हूँ, यार मोबाइल का आप सही उपयोग करो ना यार। आज बच्चों मैं अपनी बात करूँ, देखो लाइफ स्टाइल बहुत चेंज हो गई। आज मैं यहाँ पर पढ़ाने आता हूँ, सुबह नौ बजे से लेकर शाम छः बजे तक यहाँ पर रहता हूँ। तो मेरे पास बैंक का काम करने का टाइम नहीं है, मेरे पास बिल जमा कराने का टाइम नहीं है, मेरे पास टिकट्स खरीदने का टाइम नहीं है, मेरे पास शॉपिंग करने का टाइम नहीं है। जब मैं छः बजे थक के यहाँ से घर तक पहुँचूंगा, घर पहुँचते पहुँचते मुझे पौने सात सात बज जाएंगे, तो मेरी इच्छा नहीं होगी कि यार मैं शॉपिंग करने के लिए बाहर जाऊँ, तो मैं किसी घर के मेंबर को परेशान करूँगा या मैं अकेला रहता हूँ तो कौन करेगा। तो यहाँ पे इस चीज़ ने मेरी मदद करी बच्चों। अगर आप इस चीज़ का सदुपयोग करोगे तो आप आगे बढ़ोगे टाइम को बचा के। अब मेरी, मैं पानी का बिल, बिजली का बिल, मोबाइल रिचार्ज, मैं क्या सारे बच्चे का कितना टाइम बचता है। आज से कुछ साल पहले बच्चों जब हमारे पास स्मार्टफोन, मैंने वो टाइम भी देखा जब स्मार्टफोन नहीं थे, और मैंने ये टाइम भी देख रहा हूँ जब स्मार्टफोन है, तो मैं कंपेयर कर सकता हूँ। आज मुझे जब रेलवे की टिकट बुक करानी होती थी तो मैं पापा को भेजता था, पापा जाओ यार वहाँ जो रेलवे बुकिंग सेंटर है वहाँ से टिकट करा के लाओ। मूवी की टिकट खरीदनी है तो हम जाके मूवी थिएटर जाते थे, एडवांस में मूवी खरीद टिकट खरीद के आते थे यार कि भाई मूवी की टिकटें ख़त्म नहीं हो जाए। कितना कितना पेट्रोल ख़राब होता था, टाइम ख़राब होता था।
अब जो टाइम बच रहा है वो मैं अपनी फैमिली के साथ स्पेंड कर रहा हूँ, मैं वो काम कर रहा हूँ जो मुझे अच्छा लगता है। अगर मैं सारा काम इन्हीं में वेस्ट कर दूंगा तो मैं अपने लिए क्या करूँगा? तो ये चीज़ मेरे हिसाब से अच्छी है बच्चों। इस कोई भी चीज़ अच्छी, ये जो पेन है जो मैंने हाथ में पकड़ कर अगर मैं किसी की आंख में मारूँ तो ये चीज़ भी बुरी हो जाएगी। तो ये आप पे निर्भर करता है कि आप उस चीज़ को कैसे यूज़ कर रहे हो। मेरे हिसाब से जो मोबाइल है अगर आप उसको लिमिट में सदुपयोग करेंगे तो ये कहीं से लेकर कहीं तक आपका नुकसान नहीं करने वाला है। बाकी तो हर तरह का व्यक्ति होता है और हर तरीके से वो सोचता है, उसका अपन कुछ नहीं कर सकते। चलिए, ह्यूमन एवोल्यूशन। अब जो ह्यूमन का एवोल्यूशन है उसके बारे में बहुत सारी स्टडी की जाती है, कई तरीके अपनाए गए भाई। एक्सकेवेटिंग की गई, यानी ऐसे सुरंगें खोदी गई जिनमें अपन को पुरानी पुरानी जो है मूर्तियाँ मिली, बर्तन मिले, ठीक है। कार्बन डेटिंग अपन डिस्कस कर चुके हैं फॉसिल, फॉसिल के जरिए और डीएनए सीक्वेंस के जरिए। तो कई सारे तरीके बच्चों यहाँ पर अपनाए गए ह्यूमन के एवोल्यूशन की स्टडी करने। जानना, जानना चाहते थे यार भाई, अपने फॉसिल्स देखी पता पड़ा यार जो बर्ड्स हैं वो रेप्टाइल से इवॉल्व हुए, कैसे डायनासोर, लेकिन ह्यूमंस के बारे में यार ह्यूमंस अपन खुद अपन कैसे इवॉल्व हुए वो तो सबसे पहले जानेंगे ना यार। आदमी पहले अपने बारे में सोचता है, बाद में दूसरों के बारे में। तो जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं, चाहे वो वाइट हो, ब्लैक हो, येलो हो, ब्राउन हो, देखो मैं आपको बता दूं, वाइट यूज़ किया जाता है आमतौर पे अमेरिकन्स और यूरोपियंस के लिए। मैं ऐसे कोई रंग भेद नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको जानकारी के लिए बता रहा हूँ। ब्लैक यूज़ किया जाता है अफ्रीकन्स के लिए, येलो यूज़ किया जाता है चाइनीज़ या जापानीज़ के लिए, और ब्राउन यूज़ किया जाता है आमतौर पे इंडियन, श्रीलंकन के लिए। ये मैं नॉर्मल जानकारी दे रहा हूँ, आप ये मत बोलिए सर आप तो है ना रंग भेद कर रहे हो, मैं रंग भेद नहीं कर रहा हूँ। मूवीज़ में इसी तरीके से बोला जाता है, अगर आप देखते हो तो आपको पता होगा। हालांकि आजकल मूवीज़ में भी ये वर्ड यूज़ नहीं करते क्योंकि यार सवाल उठ जाएंगे भाई तुमने रंग भेद कैसे कर दिया, फेयर एंड लवली का नाम ही चेंज हो गया, फेयर हटा दिया, ठीक है। तो मैं आप जानकारी के लिए बता रहा हूँ, वाइट आमतौर पे जो यूज़ करते थे, अब मैं थे लगाऊंगा, जो वाइट कलर यूज़ करते थे वो यूज़ करते थे अमेरिकन या फिर यूरोपियंस के लिए, black for Africans, yellow for, uh, Chinese and Japanese in general मैं बता रहा हूँ, and brown for Indians, Sri Lankans, Pakistanis, Bangladeshis. तो इतने विभिन्न डिफरेंसेस होते हुए भी अपन सब सिंगल स्पीशी में आते हैं, होमोसेपियंस। और आज ग्लोबलाइजेशन हो गया, सब साथ साथ में रह रहे हैं, अमेरिका के इंडिया में, इंडिया के अमेरिका में, अफ्रीकन सब जगह फैले हुए हैं और प्यार से भाई बहनों की तरह, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हस्बैंड वाइफ की तरह रह रहे हैं और अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं। लेकिन अब ये स्टैब्लिश कर दिया गया गया सबसे पहले आए कहाँ से, तो जो ह्यूमन का एवोल्यूशन है वो हुआ है अफ्रीका से। अपन सब अफ्री-, अपने जो एंसेस्टर हैं वो सब अफ्रीकन हैं। मतलब जो ह्यूमंस का एवोल्यूशन हुआ अगर उसको आप ट्रेस करोगे तो अपने एंसेस्टर जो निकल के आएंगे वो अफ्रीक, तो अपन सब अफ्रीकन हैं। अपन सब क्या है बच्चों, अफ्रीकन हैं। So irrespective of where we have lived, अपन चाहे आप इंडिया में रहे हो, चाहे आप अमेरिका में रहे हो, चाहे जापान में, चाहे पाकिस्तान में, श्रीलंका में, सऊदी अरेबिया में, मस्कट में, ओमान में, नॉर्थ पोल में, साउथ पोल में, जहाँ पे भी आप रहे हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपके जो एंसेस्टर थे वो थे अफ्रीकन। अफ्रीका से सब लोग अलग-अलग जगह पे निकल गए, फिर उसके अनुसार वो ढल गए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। ओरिजिन ऑफ लाइफ, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, इसको फाइव स्टार लगा देना। और विराट कोहली टॉपिक है तो आप यहाँ पर वी के भी लगा सकते हैं, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। देखिए यार, जब भी ओरिजिन ऑफ लाइफ आती है ना, साले डायनासोर को हाईलाइट कर देते हैं। ये जो एमोनाइट, ट्राइलोबाइट, पेड़ों के फॉसिल में तो कोई फोकस ही नहीं करता है, सीधा सीधा डायनासोर हाईलाइट हो जाते हैं। मतलब हीरो बने हुए हैं तब से लेके आज तक डायनासोर। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। Origin of life on earth, जो थ्योरी दी थी भाई कि लाइफ कैसे ओरिजिन हुई, वो दी थी हेल्डेन ने। ठीक है, इन्होंने सिर्फ थ्योरी थ्रू कंफर्म किसने किया था, दो साइंटिस्ट हैं, Stanley Miller and Harold Urey. Name learn कर लेना बच्चों, इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट भी कर रखा है और मैंने एनसर्कल भी कर दिया है। Origin of life on earth, earth पे लाइफ कैसी आई, इसकी थ्योरी दी बच्चों हेल्डेन ने, और इसको प्रूव किसने करा, दो साइंटिस्ट थे, Stanley Miller and Harold Urey 1953 के अंदर। तो हेल्डेन ने क्या बोला कि भाई जो लाइफ आई थी वो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की मदद से आई थी, जो इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स थे, जैसे ये लर्न कर लेना, मीथेन, अमोनिया, ठीक है, hydrogen etcetera. Methane, ammonia, water, hydrogen, ये बेसिक इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट थे उस टाइम पे जब अर्थ फॉर्म हुई थी, और इन्हीं के जरिए जो है ऑर्गेनिक चीजें बनी। उसने क्या बोला कि कंडीशन कुछ इस प्रकार थी जिसमें बहुत सारी बिजलियां चमक रही थी, तो उससे क्या हुआ बेसिकली जो सिंपल इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल थे जैसे वाटर, जैसे कार्बन डाई, जैसे हाइड्रोजन, अमोनिया, मीथेन, ये क्या हुआ कुछ इन्वायरमेंट कंडीशन की वजह से ये एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो गए जो कि नेसेसरी था लाइफ के लिए। यानी life comes inorganic first and organic later on. यानी जो इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल थे हाइड्रोजन वगैरह, मीथेन, अमोनिया, इनके जरिए क्या हुआ एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स देखने को मिले। बहुत सिंपल कैसे बने अर्थ में कुछ ऐसे चेंजेस जैसे बिजलियां खूब चमकती थी, टेम्परेचर बहुत हाई था, तो इस कंडीशन के चलते वो जो इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स उसमें चेंजेस आए और आपस में रिएक्ट कर कर आके उन्होंने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स बना लिए। फिर ग्रेजुअली जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स थे इन्होंने आपस में कंबाइन किया और लाइफ को जो है इसने पैदा कर दिया। तो जो लाइफ आई इस अर्थ पे वो इनऑर्गेनिक के थ्रू आई। देखिए अपन इतने लकी हैं कि उस टाइम अर्थ की जो कंडीशन थी वो बिजलियों का चमकना और हाई टेम्परेचर होना, जिसकी वजह से हाइड्रोजन, मीथेन वगैरह ने आपस में रिएक्ट किया, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स बने और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स ने आपस में कंबाइन करके एक लाइफ को जन्म दे दिया। तो मैं भगवान का शुक्र करता हूँ उन बिजलियों के लिए जिसके लिए मैं आज यहाँ पर अवेलेबल हूँ आप सभी को पढ़ाने के लिए, वरना आज ना ये कैमरा होता, ना मैं होता, ना आप लोग होते। ठीक है ना। Experiment conducted by Stanley Miller and Harold Urey, बहुत सिंपल सी बात है। एक्सपेरिमेंट क्या करा इन्होंने, लाइन बाय लाइन में आपको बताऊं। इन स्टैनले मिरल, स्टैनले मिलर और हैरोल्ड यूरे नाम भी नहीं बोले जाते हैं।
स्टैनले मिलर और हैरोल्ड यूरे, इनको इस बात का अंदाजा था यार अर्थ पे जो जब अर्थ बनी थी उसमें ऐसी कंडीशन थी कि यार जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस थे वो अमीनो एसिड बनाने में कैपेबल थे। तो इन्होंने मीथेन, वाटर, हाइड्रोजन और अमोनिया इसका यूज़ करा। इन्होंने क्या करा, एक सेटअप बनाया, कुछ इस तरह का सेटअप था जिसमें कुछ ट्यूब्स थी और कुछ फ्लास्क थे। अब इसमें इसने क्या करा, सब जैसे मीथेन, अमोनिया, हाइड्रोजन, वाटर को डाल दिया इसके अंदर। एक फ्लास्क में पानी भर दिया और एक फ्लास्क में इसने इलेक्ट्रिक स्पार्क लगा दिए। देखिए, They were of the idea that Earth, Earth, early Earth atmosphere was able to produce amino acid from the inorganic matter such as methane, water, hydrogen, ammonia. In chemical को इन स्टेराइल ट्यूब में पैक कर दिया और दो फ्लास्क यहाँ पर अवेलेबल है, पहला फ्लास्क है ये, दूसरा फ्लास्क है ये, ठीक है। अब बच्चों एक फ्लास्क में उन्होंने पानी भर रखा था और दूसरे फ्लास्क में उन्होंने इलेक्ट्रोड्स लगा रखी थी। ये इलेक्ट्रोड्स क्या करती थी, बिजली पैदा करती थी, इलेक्ट्रिक स्पार्क पैदा करती थी। अब क्या करा, इसको गर्म करा, इस पानी को गर्म करा, वही वाटर वेपर बन के इन केमिकल के अंदर मिक्स हो जाएगा। फिर इलेक्ट्रोड से उन्होंने क्या, बिजलियाँ चमकाई, तो कुछ देखो वाटर वेपर हो गई, बिजलियाँ चमक रही हैं, टेम्परेचर हाई हो रहा है, सारे इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स मौजूद है, तो बिल्कुल जो पुरानी अर्थ थी वैसा टेम्परेचर एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया। और जब इन्होंने कुछ दिनों बाद यानी एक हफ्ते बाद इस पानी को ऑब्जर्व किया, भाई पानी को बॉईल करा, वाटर वेपर बना, यहाँ पे बिजलियाँ चमकी, केमिकल रिएक्शन हुई, तो जो पानी गर्म हुआ वो यहाँ पर कंडेंस होकर वापस यहाँ पर इकट्ठा कर दिया। तो जो पानी इकट्ठा हुआ था जिसमें सारी रिएक्शन हो चुकी थी, एक हफ्ते बाद जब उसको ऑब्जर्व करा तो उसके अंदर इन्हें ऑर्गेनिक कंपाउंड देखने को मिले और कहीं तो उसको अमाइनो एसिड भी देखने को मिल गए। तो इस तरीके से ये, ये प्रूव करने में कामयाब हो गए कि यार जो हेल्डेन ने बात बोली थी कि यार ऑर्गेनिक जो है वो इनऑर्गेनिक से आए, वो उन्होंने यहाँ पर सत्य साबित कर दिया। मैं आपको दोबारा समझाता हूँ कैसे हुआ। भाई जो स्टैनले मिलर और हैरोल्ड यूरे थे, उन्हें इस बात का अंदाजा था कि भाई अर्थ में उस टाइम ऐसा एटमॉस्फेयर था, ऐसी कंडीशन थी कि यहाँ पे अमाइनो एसिड बन सकते। तो सेम इन्वायरमेंट क्रिएट करने की कोशिश करी। उन्होंने क्या करा, कुछ ग्लास ट्यूब्स ली और उसमें दो फ्लास्क लगा दिए। फिर एक फ्लास्क में तो आधा पानी भर दिया और एक में इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोड्स लगा दी और इसमें वही सारे इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस डाल दिए जो अर्थ पे थे उस टाइम, जैसे मीथेन, अमोनिया, हाइड्रोजन एटसेट्रा डाल दिया। फिर पानी को गर्म करके इवेपोरेट करवाया, तो जो गर्म पानी है कि जो वेपर्स हैं उस दौरान भी वेपर्स हुआ करते थे। जो गर्म पानी, जो पानी क्या रिप्रेजेंट, जैसे उस टाइम लेक थे, रिवर थी, उनको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, उनको ये ये पानी रिप्रेजेंट कर रहा है। उन लेक में से जो वाटर वेपर निकली तो वो यहाँ पे वाटर वेपर निकाली जा रही है गर्म करके इस पानी को, ठीक है। फिर जो बिजलियाँ चमक रही हैं, वाटर वेपर जा रही है, वाटर है और ये सब्सटेंसेस है, तो बिल्कुल नेचुरल इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया। फिर यहाँ पे जो कुछ चेंजेस हो रहे हैं उस पानी को आप यहाँ पे कंडेंस करके कलेक्ट कर लो। कंडेंस यानी वाटर वेपर को वाटर में कन्वर्ट करना। कंडेंसेशन का मतलब होता है वाटर वेपर को वाटर में कन्वर्ट कर देना, उसको बोलते हैं कंडेंसेशन। तो वो पानी जो यहाँ पर रखा हुआ था, जो कि नदी के तरीके से आप कंपेयर कीजिए, भाई नदियाँ हो गई, ओशन हो गए, वैसा आप कंपेयर कर सकते हो। गर्म किया, वेपर बना, चेंजेस हुए, रिएक्शंस हुए, वापस से कंडेंस करके इसमें ले लिया। तो अब इसको ऑब्जर्व करें एक हफ्ते बाद, तो इसमें आपको ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल देखने को मिले और कई जगह तो अमाइनो एसिड्स भी देखने को मिल गए। तो उन्होंने जो हेल्डेन की थ्योरी थी उसको सच साबित कर दिया। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहीं पर इसी स्लाइड पे इस चैप्टर का अंत होता है और मेरा ऐसा मानना है और मेरे प्यारे बच्चों पे पूर्ण विश्वास है कि आपको लेक्चर और ये चैप्टर बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल मोशन एजुकेशन को आप सब्सक्राइब कीजिए और आगे आने वाले वीडियोस मिस ना हो उसके लिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Take care and bye bye.